मैंने अभी किसी का वीडियो देखा यूट्यूब पे और आई जस्ट शॉक क्योंकि एक इंसान TWIN FLAME journey पे अलग अलग तरीके से सवाल उठाता है लॉजिकली और ट्विन फ्लेम्स भी शायद उसको एक्सप्लेन ना कर पाए फट से और डिसपॉइंट हो जाए कि कोई कैसे इस जर्नी को ब्लेम कर सकता है या ऐसे सवालों का कैसे जवाब दिया जाए। उस टाइम पे खुद ही सर दीवार पे पीटने को मन करता है कि इसको कैसे जवाब दिया जाए। और जैसे तैसे उसके ऊपर मतलब बहुत सारे जवाब उसको मिलते हैं सब जगह से। और फिर वो कहता है कि <laughs> आज वो कहता है कि आ, मैं जस्ट देख रहा था मैं मैं खुद भी TWIN FLAME हूँ। और और बट मैंने सेपरेशन वो सब एंजाइटी वगैरह ये सब एक्सपीरियंस नहीं किया है क्योंकि मैं बहुत बड़ा योगी हूँ और मैं योग सिखाता भी हूँ। तो आप भी योग करो, योग सिखाओ। <laughs> तो योग की वजह से आपको सफरिंग नहीं आएगा क्योंकि मैं पहले से ही योग करता हूँ और आ, मेरी मतलब <laughs> मेरी साधना की वजह से मुझे पेन नहीं हो रहा है, मैं सेपरेशन में नहीं हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैं आनंद हूँ, मैं आनंद जीवन का वगैरह वगैरह वगैरह। ओके, तो ऐसे भी लोग होते हैं। अ, मैं जस्ट बताती हूँ कि twin flames are spiritual soul और देखो झटके, पेन, सेपरेशन, अब जितने भी स्पिरिचुअल लोग हिस्ट्री में देखोगे, भले वो TWIN FLAME ना हो, उनकी अवेकनिंग झटकों से ही हुई है। की भी मतलब राम की अवेकनिंग मैं ऐसा नहीं कह सकती, ही इज गॉड, बट आप तुकाराम महाराज को ले लो, क्या हुआ उनके जीवन में, ज्ञानेश्वर महाराज को ले ले लो। तो कहने की बात है कि स्पिरिचुअल जर्नी पेनफुल होती ही है, वो हर वक्त आनंददायी नहीं हो सकते। और योग सिर्फ शरीर के लिए ठीक है क्योंकि मैंने खुद एक्सपीरियंस लिया है, मेरे बॉडी में इतने सारे ब्लॉकेजेस थे, ना मैंने योग किया ना मैंने कुछ भी किया।
मेडिटेशन मैं पहले करती थी, बहुत ज़्यादा करती थी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करती थी बट चार साल से मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। दो साल मैंने शिरडी में बिताए और उस टाइम पे मुझे टाइम नहीं मिलता था कि मैं प्राणायाम भी करूँ। क्योंकि मैं मंदिर जाती थी, आरती अटेंड करती थी, अकेली रहती थी, सारा काम खुद करती थी। तो वक्त नहीं मिला मेडिटेशन और प्राणायाम के लिए। योग तो बहुत दूर की बात है। और जब झटका लगा TWIN FLAME journey का, उसमें तो मतलब मैं पत्थर ही बन गई, लिटरली पत्थर बन गई। किसी भी चीज़ का होश ही नहीं रहा। मतलब इतना ज़बरदस्त सोल शॉक था। लिटरली मैं तीन दिन तक अपना मुँह भी नहीं धोती थी। मैं मतलब मैं किस दुनिया में थी वो तो भगवान ही जाने। और अवेकनिंग इज़ रियली पेनफुल, बहुत ज़्यादा पेनफुल होती है। अलग अलग एनर्जी आपको कनेक्ट करती है, जिसकी वजह से स्पिरिचुअल, मेंटल हर लेवल पे मतलब ब्लास्ट हो जाता है। लाइफ एकदम चकनाचूर, कुछ भी नहीं बचता है। तो <laughs> तो ये होता है। और देखो TWIN FLAME आए किस लिए? एक अच्छा पर्पस लेकर आए हैं उन्होंने, एक अच्छे पर्पस के लिए जन्म लिया है। लेकिन ये बीच में कुछ लोग इसी जर्नी को लेकर किसी का नुकसान अगर करते हो, दैट्स टू बैड। मैं मैं खुद आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि किसी भी योग से या क्रिया योग हो, जो ठीक है, अच्छा है सब कुछ, अगर किसी कोई उस पार्ट पे आकर खड़ा हो गया है कि उसको अब इस चीज़ की ज़रूरत है तो उसको वो करना चाहिए। बट आम इंसान को, हर एक इंसान को क्रिया योग हो या कुछ भी, इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। आप भक्ति योग से भी आपकी कुंडलिनी एक्टिवेट कर सकते हो। फाइनली मेरी कुंडली कुंडलिनी भक्ति योग से ही एक्टिवेट हुई है, क्योंकि चार साल तक मैंने कोई भी ऐसा मेडिटेशन, योगा या कुछ भी नहीं किया। अब पहले भी मैंने कभी योगा पर इतना ये योग योग मैंने सिर्फ प्राणायाम किया, वो भी अनुलोम विलोम। मैं वॉक करती थी और ऑटोमेटिक म्यूज़िक पे आ, मेरा अच्छा मेडिटेशन हो जाता था। ये सिर्फ मैं अपनी मतलब बेचैनी दूर करने के लिए करती थी। तो मुझे कुछ भी नहीं पता था कि इससे कुंडलिनी एक्टिवेशन हो सकता है और आगे जाके मेरी कुंडलिनी शक्ति ऊपर उठेगी या मैं TWIN FLAME हूँ।
ये कुंडलिनी एक्टिवेशन करना मैं आपको सच में बताती हूँ। इट्स वेरी रिस्की आपके पागल होने के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। आप आप ऐसे लोगों की सुनोगे और कुछ अलग प्रोसेस में जाओगे, उसके मतलब बहुत साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। आपको अगर सचमुच अपनी कुंडलिनी अवेकन करानी है तो मैं कहती हूँ कि आप जाकर रेकी सीखो। You know Marathi में हमारे सर उस टाइम पे कहते हैं, संसार में रहकर समाधि का मार्ग मतलब आप संसार में भी रह सकते हो और आप समाधि का आनंद भी ले सकते हो। तो ये बहुत ही सॉफ्ट तरीका है रेकी, आप इसको ट्राई करो। इसमें भी मैंने देखा है कि बहुत पेन होता है, बहुत एक एक चक्रा जब खुलते हैं, आपकी एनर्जी उठती है ऊपर तो मतलब माइंड में तो ऐसा मतलब आप अगर सचमुच चाहते हो कि आप एक नॉर्मल लाइफ जियो तो कुंडलिनी एक्टिवेशन के पीछे मत भागो। क्योंकि जिसकी भी कुंडलिनी अवेकन हो जाती है, फिर वो इस संसार में रहने लायक नहीं रहता। उसकी विचार सरणी किसी से भी मैच नहीं होती, उसकी वाइब्रेशन लेवल किसी से मैच नहीं होती। तो करनी है तो भक्ति योग से एक्टिवेट कीजिए, रेकी से एक्टिवेट कीजिए, मतलब उसमें भी ध्यान मेडिटेशन करते करते आपकी कुंडलिनी धीरे धीरे ऊपर उठेगी। लेकिन ये भयंकर तरीके जो है ना, इनको मत अपनाइए, इनको मत अपनाइए। मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करती हूँ, ये बहुत खतरनाक हो सकते हैं आपके लिए, आपकी दुनिया बर्बाद कर सकते हैं। कीजिए गुरु के गाइडेंस में क्रिया योग भी कीजिए, बट जो हठ योग होता है वो हमेशा ही डेंजरस होता है, जिसका नाम ही है हठ योग। तो मैं कहती हूँ कि बड़े ही सॉफ्टली आप रेकी वगैरह ये सब सीखो, आप ध्यान मेडिटेशन करो। मैं कहती हूँ जिसके पास बजट नहीं है ना, वो रेकी भी मत सीखो, वो ओम शांति में जाओ, वहाँ भी आपको मेडिटेशन ही सिखाया जाएगा। अलग अलग तरीके हैं, और कुछ भी ना हो सके ना तो ईश्वर को स्मरण कीजिए, एक एक दो दो घंटे नामस्मरण कीजिए, उससे भी आपकी कुंडलिनी अवेकन हो जाएगी। और यहाँ जो भक्ति योग से, नामस्मरण से आप आपकी कुंडलिनी शक्ति को ऊपर उठाओगे, उसमें ईश्वर खुद आपका हाथ पकड़े रहेंगे और कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। देखो, बहुत प्यारा लगता है कि अगर आपका लवर आपका TWIN FLAME हो, ये आपको पता चले। और मुझे नहीं लगा था, मुझे झटका लगा था कि अब मैं कैसे इसको <laughs> वापस लाऊं या, क्योंकि एक तो रिलेशन था नहीं हमारा, ऊपर से वो मैरिड दो बच्चों का बाप, कास्ट भी अलग, और ऊपर से उसकी वाइफ जो भी है तो मतलब कहीं से भी कोई मैच नहीं था। <laughs> तो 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 मैं मतलब मेरे लिए दुख का कारण था कि TWIN-FLAME journey क्यों आई मेरे लाइफ में, क्योंकि अगर ये मेरा TWIN-FLAME है तो मैं तो इससे बात भी नहीं कर सकती, इसको बता भी नहीं सकती, और पूरी दुनिया अगेंस्ट है। तो मेरे लिए दुख का कारण था कि मुझे लगता था शायद ये ना होता तो अच्छा होता, शायद मेरा हस्बैंड TWIN-FLAME होता तो अच्छा होता, कम से कम एटलीस्ट मैं दुनिया को बता तो सकती हूँ कि अगर मैं इसके पीछे भाग रही हूँ तो ये मेरा TWIN-FLAME भी है, हस्बैंड भी है, ऐसा मैं बता सकती थी। बट यहाँ पे, यहाँ पे बात कुछ अलग ही हो गई। तो जो भी है, TWIN-FLAME सिर्फ दुनिया का भला करने के लिए आए हैं, बट उनके नाम पर कोई मिसगाइड कर रहा है, खुद को TWIN-FLAME बता रहा है और अपनी दुकान चला रहा है, तो भाई इससे बच के रहो। ये मुट्ठी भर लोग कमाई करने के लिए आपके मतलब हजारों लोगों का जीवन को मिसगाइड कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि हर किसी की कुंडलिनी एक्टिवेट होनी चाहिए। ये एक प्रोसेस है और ये बहुत ही स्लोली होता है। मैं बताती हूँ, मैं खुद इंडिगो चाइल्ड हूँ और मेरी कुंडलिनी थर्टी सेवन, मतलब अब हिंदी में क्या कहते हैं, सैतालीस, सैंतीस शायद, तो थर्टी सेवन मतलब तीस प्लस सात ईयर, मराठी में सदोतीस, तो इतने साल बाद और एक महीने बाद एक्टिवेट हुई है, जबकि मैं एक इंडिगो चाइल्ड हूँ। मतलब एक्टिवेट थोड़ी बहुत पहले से ही रहती है, लेकिन कम्प्लीटली ऊपर चढ़ी है। तो ये प्रोसेस जो हुआ है वो थर्टी सेवन एज में हुआ है। तो एक नॉर्मल इंसान को, कोई बीस साल का है, पच्चीस साल का है, तीस साल का है, तो वो क्रिया योग तो अच्छे से कर सकेगा। बट मैं क्रिया योग के बारे में भी नहीं जानती, मैंने सुदर्शन क्रिया वगैरह किया है आर्ट ऑफ लिविंग में। अब ये क्रिया एग्जैक्टली क्या सिखाते हैं, तो मैं हाथ जोड़ के माफ़ी मांगती हूँ अगर मैं कुछ गलत वर्ड बोल रही हूँ तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। बट uh, आपको क्रिया योग लोगों को सिखाना है तो मैं उन सब लोगों से प्रार्थना करती हूँ जो भी इसके टीचर है, जो भी है, तो अपने पहले वाले तरीके से लोगों को इम्प्रेस कीजिए। TWIN-FLAME के नाम पर अपनी दुकान मत चलाइए। TWIN-FLAME की कुंडलिनी ऑटोमेटिक एक्टिवेट होती है, भले योग करे या ना करे, मैं आज आपको साफ-साफ बता रही हूँ, क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत ही इवॉल्व सोल्स होती है, ये ऑलरेडी बहुत काम कर चुकी होती है।
और ये करे या ना करे, इनकी कुंडलिनी एक्टिवेट होनी ही है। भले ही कम टाइम में हो, ज़्यादा टाइम में हो। मैं आपको बताती हूँ, मैं वो कोई भी तरीका नहीं करती थी। मतलब ना मैं ज़्यादा प्राणायाम करती थी, ना मैं कोई सूर्य नमस्कार करती थी, ना योगासन करती थी, कुछ भी नहीं करती थी। जैसे एक टाइम होता है ना, नल को टा, सुबह छः बजे नल को पानी आ जाता है। तो वैसे मेरे अंदर वो फ़ंक्शन ऑटोमेटिक था। मतलब मैं सुबह देर से उठती थी पता नहीं मैं क्यों देर से उठती थी, बट मैं चाह कर भी जल्दी नहीं उठ पाती थी। ये मेरी वीकनेस है आज भी। क्या मुझे प्रॉब्लम है मुझे नहीं पता, इस बारे में मुझे नहीं पता, बट मुझे बहुत ज़्यादा नींद की ज़रूरत होती है, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा, मैंने मेरी बॉडी जो है वाइब्रेशन रिसीव करती है, जो मतलब जिसको मतलब आ, बोझ हो जैसे, तो उस बोझ की वजह से मेरी बॉडी सफ़र करती है और उसको ज़्यादा नींद की, आराम की, विटामिन्स की, रेस्ट की ज़रूरत पड़ती है। तो ये कारण है कि एबनॉर्मल हो जाती है लाइफ अगर आप इस मार्ग को अपनाते हो। तो ये तो मेरा ऑटोमेटिक था क्योंकि मैं हूँ ही TWIN FLAME। तो तो जैसे ही मैं सुबह उठती थी, कुछ खाती थी, तुरंत उसके बाद ऑटोमेटिक मैं ध्यान में चली जाती थी। कुछ भी नहीं करना पड़ता था मुझे, कुछ भी, ना कोई योगा, ना कोई मंत्र जप, ना कोई साधना, कुछ भी नहीं। तो ये ऑटोमेटिक प्रोसेस होता है TWIN FLAME में। आप ये जगह जगह जाके मिसगाइड मत होना। देखो, मैं, मैंने एक वीडियो में शेयर भी किया है कि किस तरह से मैं डिप्रेशन में थी और इंडिगो चाइल्ड्स को डिप्रेशन आता है, वो मैच नहीं कर पाते किसी से और सुसाइड तक के उनके जीवन में केसेस होते हैं, और जिसकी वजह से मेरी बॉडी पे बहुत गहरा असर हुआ था और आज भी खतरनाक ब्लॉकेजेस है मेरे बॉडी के अंदर, तो जिसको मैं आज भी सफ़र कर रही हूँ। तो मेरा हार्ट भी काफ़ी वीक हो चुका है। तो कहने की बात है कि इतने सारे ब्लॉकेजेस होने के बाद भी मेरी कुंडलिनी ऑटोमेटिक ऊपर चढ़ी है, कुछ भी बिना किए। तो ये कुंडलिनी सिस्टम जो होता है TWIN FLAMES में, ये आप करो ना करो वो ऑटोमेटिक होता है। जैसे सांप के बच्चे को काटना नहीं सिखाया जाता, बिल्ली के बच्चे को चूहा पकड़ना नहीं सिखाया जाता, वैसे ही TWIN FLAMES को ये आप सिखाओ या ना सिखाओ, वो ऑटोमेटिक उस मेडिटेशन ध्यान की तरफ़ अट्रैक्ट भी हो जाते हैं। ऑटोमेटिक उनके अंदर वो फ़ंक्शन होता है और वो सब करने लगते हैं। तो ये अपने आप को गलती से TWIN FLAME समझकर, ऐसे कुछ चीज़ों में फंस कर आप अपना जो नॉर्मल लाइफ है उसको ख़राब मत करो। और करना ही है तो उसको भक्ति योग से एक्टिवेट करो। मैं अगेन प्रार्थना करती हूँ, जो भी क्रिया योग सिखाते हैं, कुछ भी सिखाते हैं, कृपया अपनी दुकान चलाने के लिए TWIN FLAMES के नाम पर लोगों को अट्रैक्ट मत कीजिए। TWIN FLAMES की कुंडलिनी बचपन से ही थोड़ी बहुत एक्टिवेट रहती है और जैसे जैसे उनकी एज बढ़ती है, वो ऑटोमेटिक एक्टिवेट होती है। और जैसे मैंने अभी कहा कि सांप के बच्चे को काटना नहीं सिखाया जाता तो वो अपने आप उस प्रोसेस की तरफ़ अट्रैक्ट हो जाते हैं, थोड़ा बहुत कुछ कर लेते हैं। लोग हज़ारों साल करके भी उसमें अचीव नहीं कर पाते, ये थोड़ा बहुत से ही इनका एक्टिवेट हो जाता है सब कुछ। तो कहने की बात है कि प्लीज़ आप TWIN FLAMES के नाम पर अपनी दुकान मत चलाओ, क्योंकि हर एक लवर जो होता है, एक एज होती है इंसान की, ये वर्ड बहुत प्यारा लगता है TWIN FLAME। मैं आपको बता दूँ, मैं उन बच्चों को हर्ट नहीं करना चाहती या उनका गुस्सा, मैं डरती हूँ उन बच्चों से क्योंकि वो बहुत गुस्से वाले हैं। मेरे ख्याल से मैं साफ बताती हूँ, पैंतीस के पहले अवेकनिंग या पॉसिबल नहीं है, ऐसा मैं कह सकती हूँ। मेरे एक्सपीरियंस से हो सकता है मैं गलत भी हूँ। कम से कम थर्टी के बाद ही TWIN FLAME journey की अवेकनिंग होती है। और बट कुछ केसेस मैंने रेयर देखे हैं कि इनको इतना नॉलेज कहाँ से है। अब यंग बच्चे जो होते हैं, ये भी हो सकता है कि ये इनका माइंड बहुत शार्प होता है, तो कहीं ना कहीं से ये इंफॉर्मेशन कैप्चर भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। मैं पर मैं किसी पे अन्याय नहीं करना चाहती। कुछ एग्जाम्पल मैंने ऐसे देखे हैं कि ये इंफॉर्मेशन इनको कहाँ से मिली। अगर इनकी एज इतनी कम है तो ये रेयर इंफॉर्मेशन इनको कहाँ से मिली। तो मैं भी इस मामले में कंफ्यूज हूँ कि शायद ये TWIN FLAME हो सकते हैं। बट मेरा लाइफ का पर्सनल एक्सपीरियंस बहुत ही ख़तरनाक रहा है। मैं अगेन रिपीट करती हूँ, मेरे लाइफ का ट्वेंटी की एज में अवेकनिंग का एक्सपीरियंस बहुत ही ख़तरनाक रहा है। जो आप समझते हो ना, ट्वेंटी की एज में क्या आपका TWIN FLAME आपको मिल सकता है, तो मैं मैं अपनी पर्सन पर्सनल लाइफ पे आ, ये नहीं करना चाहती थी, बट मैंने एक ऑब्ज़र्व किया है कि अगर ये एक्सपीरियंस शेयर किया जाए तो उन बच्चों को फ़ायदा हो सकता है जो अपने आप को TWIN FLAME समझ रहे हैं।
भले ही वो स्पिरिचुअल जर्नी में है बट TWIN FLAME समझ रहे हैं तो उनके लिए शायद ये फ़ायदा दे सकता है, उनको मिसगाइड होने से बचा सकता है। तो मैं ज़रूर वो एक्सपीरियंस जल्दी ही शेयर करूँगी। और मेरे <laughs> तो सब्सक्राइबर्स है नहीं बट क्या पता आगे जाके भगवान की मर्ज़ी। तो ये इन्फॉर्मेशन उनको मिसगाइड होने से शायद बचा ले और गलत रिलेशनशिप में जाने से भी बचा ले। तो उसके लिए मैं ज़रूर मैं अपनी पर्सनल लाइफ का एक्सपीरियंस बताऊँगी कि क्या सचमुच ट्वेंटी की एज में आपको आपका TWIN FLAME मिलता है और किस तरह से आप एक गलत रिलेशनशिप को TWIN FLAME relationship भी समझ लेते हो, वो भी बताऊँगी। अगेन I repeat कि अपनी दुकान चलाने के लिए TWIN FLAMES के नाम का यूज़ ना करें। आप आप उसके कुछ और फ़ायदे जिससे, जिसके पहले जब TWIN FLAME concept नहीं था तो कैसे आप अपना मार्केटिंग करते थे? आप वैसे ही अपना मार्केटिंग करो। TWIN FLAMES का नाम लेकर अपना क्रिया योग या जो इस सब चीज़ों का मार्केटिंग आप मत करो। Thanks.